हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मेरे चैनल पर इस वीडियो में मैं आपको जो हमारा एकट्यू का सब्जेक्ट है एनर्जी साइंस इंजिनिरिंग इसके इंपोर्टन कुश्चन बताने वाले हूं समय पहले हम यूनिट 5 की बात करते हैं यूनिट 5 में पहले जो इनकी इसमय बहत कम है थोड़े अलग अलग टायप के खरगए थो यह जो मैंको सब्सक्राइब को जो को में देख लेना यह noite उनने के हैं इसे प्लें हूं यह इसे लिए थर बनताना गसंवे नहीं के लिए मैं हैं तो इनट जएम आपको इस बीज़या में उपना प्रटन which can made a building green or what are the 7 components of green building 100% chances 2nd and 3rd में से एक question आएगा जरूर तो इनको अच्छी तरीके से देखके जाना फिर क्या summarize the global warming feature and focus the impact of this phenomena on the disturbance to the sustainability of environment 100% chances है देखने को मिल सकता है तो इसको पढ़के जाना फिर क्या briefly explain the different type of storage system तो इसके भी 100% chances है देख लेना फिर क्या what happens to waste of nuclear plant system what are the 3 levels of nuclear waste explain with the need is correct 80% chances है थोड़े कम chances है देखने को मिलेगा पर देख लेना इसको भी तो इसके बाद जो हमारा अगला है 2 marks के question यह वाले देखने को मिल सकते है 7th में 2 marks के question है what are the alternative to deal with energy crisis तो 2 marks में जो है पहला जो question है what are the alternative to deal with energy crisis तो यह वाला देख लेना first question जो की important है 2 marks के लिए और second क्या how long how long does it take for nuclear radiation to kill you तो यह वाला question देख लेना 2 marks के लिए और third क्या energy conservation and lead rating lead ratings तो यह दो इन सम्में से आपको 2 marks के question देखने को मिलेंगा और 7 marks के लिए important है तो यह वाले question देख लेना unit 5 में आप चलते है unit 4 में कौन-कौन से important question है unit 4 में जो पहला question है how does geothermal power work explain briefly with neat sketches what are the advantage and disadvantages of geothermal energy and difference between geothermal power plant and thermal power plant hundred percent chances इस question के देखने को मिल जागा तो इसको भी अच्छी तरीके सा आपको पढ़ देना फिर क्या है outline the working principle of tidal power plant discuss their advantage and limitation और इसके advantage and limitation देख लेनी है और also give present state of tidal power in India तो इसके hundred percent chances देखने को मिलेगा और इसके बाद क्या third question write down the principle of power generation in wind mills drive and exploration for maximum efficiency and how are the wind turbine design explain briefly with neat sketches तो सब के diagram के साथ पढ़ना आपको इसको भी अच्छी तरीके से देख लेना hundred percent chances है फिर क्या what are conventional and non-conventional energy sources write short notes on classification of energy sources hundred percent chances देखने को मिलेगा इसको भी अच्छी तरीके सा पढ़ देना है second care two marks में देखने को मिल सकता है वेरियस बायोजिकल एनर्जी सोर्से वेरियर जियो थर्मल एनर्जी सोर्से ओटीजी सिस्टम एं लिमिटेशन हो टाइट हो टाइट सार जन्रेटी तू माक्स में देखने को मिलेंगे कुश्चिन और लास्ट कुश्चिन क्या दिसक्राइब दीन बंदू बायोगास प्लांट थोड़े कम चांसे 80% चांसे देखने को मिलेगा और इसके बाद चलते हैं यूनिट सीरी पर यूनिट सीरी में कौन-कौन से इंपर्टेंट कुश्चिन है यूनिट सीरी में जो फ़स्ट कॉश्चिन है वाट आर दा बेसिक वेजो तू मेजर सोलर एडिएशन एंड एक्स्प्लेइन विद नीट स्केश्चिस एंड वाट आर दा डिवाइसे यूज्ट फोर मेजिंग दा सोलर एडिएशन एक्स्प्लेइशन विद एनी वन ओफ विद नीट स्केश्चिस तो हंडिर पर्सेंट चांसे से इसको मिलेगा तो इसको भी आपको पढ़ देना है और थर्ड कोश्चिन का हमारा पी एन जंक्शन और डिवाज बायस देख लेना इसकी करेक्टरिक भी देख लेने दोनों में से एक आएगा फस्ट और यह वाले और पिछले वाले कोश्चिन में से फिर्ड कोश्चिन आप हमारा क्या है इस ऑिस और इनर्जी के बारे में पिर अगला क्या तो यह वाला देख लेना अंडिर परसेंट चांसे सदेखने को मिल जाएगा फिर अगला क्या सोले डिफ्रेंस बिट्तूीन डारेक रेडिएशन तो इसको भी देख लेना 100% चांसे देखने को मिल जाएगा अगला क्या बॉट इस अपिंसिप आप सोलर वोल्टो वोल्टेक पावर जनरेशन एक्स्पें ब्रीफली विद नीटी स्केचेज और ड्राइब वी आई और पीवी क्यारक्टरिस्टिक और फोटो वोल्टेक अगला क्या है लासी डिफ्रेंट टाइप सोलर सर्मल कलेक्टर और शो दा कंटेक्शन कंस्ट्रक्शन डिटेल और फ्लेट प्लेट कलेक्टर वाट आर दा मीन एडवांटेज इसके बिए उन्डेट पर्सेंट चांसे देख लेना थोड़ी वाली यूनिट बढ़िए तो इसको देख लेना अच्छी तरीके से टू मार्स में भी देखने को मिल सकते हैं वाले सोलर सेल है और प्रिंसिप और सोलर सेल तो इसके अंदर यह वाला जो कुश्चन है ना आप छोड़ भी सकते हैं सैंविंत वाला कभी कभार पूछ लिया जाता एंडेट पर चांसे तो पर छोड़ सकते हैं और को कुश्चन देख लेना और अब चलते हैं यूनिटू पर यूनिटू में जो पहला कुश्चन है क्या है वाट यू दू मीन वाइंडिंग एनर्जी वाट इस टोटल बाइंडिंग एनर्जी नुक्लियों फॉर दस सी 612 नुक्लियर्स और दो दा नुक्लियर फिजन नुक्लियर फ्यूजन हाउड़ इस दा डिफरन फियो नुक्लियर फिजन तो यह भी 100 परसेंट चांसे देख लेना इसके अगला क्या है हमारा विद दा नीट इसके जैज एक्प्रेंड प्रेसराइज प्रेसराइज डॉटर रेडियेटर पी डबलू इसके बाद क्या है इसके बाद क्या है इलूस्ट्रेट दा कॉंसेट ऑफ लूट नुक्लियर फिजन डियक्टर डिजाइन डिजाइन विद रहल पफ डाइग्राइज एक्स्प्रेंट प्रेंट चांसे यह भी देखने को मिल सकता है अगला क्या वाट तो दूमीन वाइन परसे वाट दा टाइपस अफ नुक्लियर फोर्से एक्प्रेंट बीफ ली डा आउटलाइन डिफ्रेंट एनर्जी स्केल यूजिन डियूजिन डियूज परसेंट चांसे यह भी देखने को मिल जाएगा पिर अगला क्या वाट इस दा इंपोर्टेंस ऑफ क्वांटम मेकै आलसो डिक्स्क्राइब दा कॉंसेट ओफ क्वांटिजेशन अफ एनर्जी अंडिर परसेंट चांसे इसको देखने को मिल जाएगा सेकिंड कुश्चिन क्या डिसकर अप्लिकेशन अप्लिकेशन एक्सप्ट फ्यूल से तो इसको भी पढ़ देना है हंडिर परसेंट चांस ओफ कानोट हीट इंजन विद पीवी एंड टीएज डाइग्राम इसके भी हंडेट परसेंट चांसे देख लेना इसको फिर अगला कहा है एकलें दा ब्राइटन साइकिल एंड अप्टेन एक्परेशन फोर एफिशेंसी इन तर्म प्रेशर एंड टेंपरेशर रेशू तो इनर्जी के बारे में पढ़ लेना टू माक्स में बस यह कोश्चन थे तो इनके लावा कोई और कोश्चन देखने को नहीं मिलेगा मिलता है इसी तरीके की नेक्स वीडियो में